गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास, सुप्रभातम। टेंथ क्लास हम पढ़ रहे थे अपना पंचम पाठ जननी तुल्य वत्सला अर्थात जननी अर्थात माता का स्नेह, जिसमें हमने यहाँ तक पढ़ा था कि जहाँ पे एक माता कैसे अपने पुत्र के प्रति अपनी वात्सल्यता को झलकाती है, जहाँ पे इंद्र और जो सुरभि है, धेनु की माता है सुरभि, उससे क्या कर, उससे सवाल और जवाब कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब उन्होंने बोला था कि जो धेनु है, जो बैल है, उसको किस प्रकार से किसान कष्ट पहुँचा रहा है, ऐसे बात चल रही थी इंद्र और सुरभि की, है ना। तो आज देखते हैं इंद्र ने क्या कहा जब सुरभि ने कहा कि एतत् भवान पश्यति ना, क्या आपको यह दिखाई नहीं दे रहा है कि किस प्रकार से किसान उस बैल को क्या दे रहा है, पीड़ा दे रहा है, है ना। अब इंद्र क्या कहते हैं, इति प्रत्यो उवाच। अब इंद्र कहते हैं भद्रे नूनम, यहाँ से पढ़ेंगे आज, यहाँ से था हमारा, भद्रे नूनम सहस्त्र अधिकेषु पुत्रेषु शत स्व अपि तौ अस्मिन्नेव एतादृशं वात्सल्यं कथम। ठीक है, हे कल्याणी, निश्चित ही तुम्हारे हजार से अधिक पुत्र होते भी। तो यहाँ पे इंद्र कह रहे हैं भद्रे, हे कल्याणी, ठीक है, किसको, सुरभि को, हे कल्याणी निश्चित, नूनम अर्थात निश्चित ही, नूनम का अर्थ हुआ निश्चित ही, सहस्त्र अधिकेशु, सहस्त्र अर्थात हजार, ठीक है, हजार से अधिक पुत्र होते हुए भी, होते हुए भी, अपि अर्थात भी, तव अर्थात तुम्हारे, ठीक है, अधिक पुत्र होते हुए भी, अस्मिन्नेव एतादृशम वात्सल्यम कथन, ठीक है, होते हुए भी तुम्हारा इसी पुत्र पर इतना स्नेह क्यों, अस्मिन्नेव एतादृश, अस्मिन्नेव अर्थात इसी पुत्र पर, ठीक है, इसी पुत्र पर इतना वात्सल्य अर्थात स्नेह क्यों, ऐसा इंद्र पूछ रहे हैं कि तुम्हारे तो हजारों पुत्र हैं और उन पुत्रों में से तुम्हारा इसी पुत्र पे इतना स्नेह क्यों। तो इति इंद्रेण पृष्ठा सुरभि, ऐसा इंद्र ने किससे पूछा, सुरभि से पूछा, ठीक है। सुरभि ने प्रति उत्तर दिया। अब क्या दिया प्रति उत्तर सुरभि ने, सुरभि ने प्रति उत्तर दिया, श्लोक के माध्यम से समझाया है। यदि पुत्र सहस्त्रं मे सर्वत्र सममेव ए, यदि पुत्र सहस्त्रं मे सर्वत्र सम एव मे, दीनस्य तु सतः शक्रः पुत्रस्य अधिका कृपा।
सुरभि कहती है यहाँ पे, यदि पुत्र सहस्त्रम में, ठीक है, चाहे मेरे सौ पुत्र भी हैं, यदि अर्थात चाहे मेरे पुत्र सहस्त्रम में, यदि मेरे सौ पुत्र भी हैं, सर्वत्र सम एव में, ठीक है, लेकिन मेरे लिए सभी क्या हैं, सम एव अर्थात समान हैं। मेरे सौ पुत्र भी हैं लेकिन मेरे लिए सभी क्या हैं, समान हैं। दीनस्य तु सतः शक्र पुत्रस्य अविधि पुत्रस्य अभ्याधिका कृपा, ठीक है, कह रही हैं कि यदि चाहे मेरे सौ पुत्र भी हैं लेकिन मेरे लिए सभी समान रूप से क्या हैं, स्नेही हैं। दीनस्य तु सता अर्थात हे इंद्र दीनता तो, यहाँ पे कहा शक्र अर्थात इंद्र को कहा, हे इंद्र दीन दीन तो सौ पुत्रों में अत्यधिक कृपा का पात्र होता है। जो दीन होता है, दीनस्य तो दीन तो सौ पुत्रों में जो दुर्लभ होता है वो सौ पुत्रों में अत्यधिक कृपा का क्या होता है, पात्र होता है। अर्थात सुरभि का कहने का मतलब है जो दीन होता है, जो दुर्बल होता है, वह तो माँ का क्या होता है, अधिक स्नेह अर्थात अत्यधिक कृपा का वो क्या होता है, पात्र होता है, ठीक है। फिर कहते हैं बहु बहु अत्यपत्यानि मे संतति सत्यम, ठीक है, मेरे बहुत पुत्र हैं ये सत्य हैं। बहु बहु अन्यपत्यानि मे संतति, संतति अर्थात संतान, ठीक है, कि मेरे बहुत पुत्र हैं ये तो क्या है, सत्य है। तथा अप्यते अप्यः तथा अप्यः ते तस्मिन् पुत्रे विशिष्य आत्मवेदना अनुभव अनुभवामि, ठीक है, कह रहे हैं ये सब, फिर भी मैं विशेष कर इस पुत्र की आत्मवेदना अनुभव कर रही हूँ। तथापि तस्मिन् पुत्रे विशेष विशेष रूप से उसकी आत्मवेदना को मैं क्या कर रही हूँ, अनुभव कर रही हूँ कि क्या उसको पीड़ा हो रही है, उसका अनुभव मैं कर रही हूँ। यतो ही अन्य यतो ही अय अन्येभ्यो अन्येभ्यो दुर्बलः, क्योंकि वह अन्यों से क्या है, दुर्बल है, क्योंकि वह अन्य पुत्रों से, मेरे अन्य पुत्रों से क्या है, दुर्बल है। सर्वेत्यपत्येषु जननी तुल्यवत्सला एव, सभी पुत्रों में माता समान स्नेह देने वाली होती है। सभी पुत्रों में यहाँ पे सुरभि कह रही हैं, सुते मातु अभ्याधिका कृपा सर्वे सॉरी सर्वेत्यपत्येषु जननी तुल्यवत्सला एव, ठीक है, सभी पुत्रों में माता क्या है, समान स्नेह देने वाली होती है, ठीक है। इति सुरभि वचनस्य श्रुत्वा वृषं विस्मित विस्मितस्य खंडलस्यापि हृदय अब अध्रुवतः, ठीक है। फिर भी दुर्लभ पुत्र सहज भाव से माता का क्या होता है, अधिक स्नेही होता है, ठीक है। यहाँ पे कहा है तथापि दुर्लभे सुते मातु अभ्या अभ्याधिका कृपा सज सहजेव इति, तथापि दुर्, दुर्बले तथा, तथापि दुर्लभ, दुर्बले, फिर भी दुर, दुर्बल जो पुत्र होता है, फिर भी तथापि अर्थात फिर भी दुर, दुर्बल जो पुत्र होता है, सहज भाव से माता का अधिक क्या होता है वो अत्याधिक, अत्याधिका कृपा सज, सहजेव इति, अत्यधिक उस पर कृपा होती है किसकी? माता की, ठीक है। अधिक स्नेही वही होता है जो क्या होता है, दुर्बल होता है। उसको जैसा अपने माँ क्या है, अपने बच्चे को जो दुर्बल बच्चा है, अपना कमज़ोर है, है ना, पीड़ित है, उस पर क्या रहता है, माँ का ज़्यादा ध्यान रहता ही है, ज़्यादा कृपा बनी रहती है, है ना, मेरा बच्चा ऐसा है कि उस पर ज़्यादा क्या करती है माँ, ध्यान देती है, उसको ज़्यादा प्यार देती है, है ना। फिर है, फिर कहते हैं सुरभि वचनम श्रुत्वा वृषम विस्मित खंड विस्मितस्य खंडलास्यापि हृदय अद्रवतः, ठीक है। सुरभि के ऐसे वचनों को सुनकर, श्रुत्वा सुरभि वचनम श्रुत्वा था ऐसे वचनों को सुनकर अत्यधिक आश्चर्यचकित इंद्र, वृषम अर्थात इंद्र, इंद्र का हृदय द्रवित हो गया, विस्मित, ठीक है, उसका जो हृदय है इंद्र का वो क्या हो गया, उनका हृदय द्रवित हो गया, ठीक है, दुखी हो गया अर्थात, ठीक है। सौ चौ ता, तामेव सत्वा यत्, तामेव सत्वा, वह उसे सत्वान सांत्वना देता है, इसको सुरभि को, कौन? इंद्र। गच्छ वत्से सर्वभद्रम जायते, जाओ वत्स, ठीक है, गच्छ वत्से हे पुत्री जाओ, सब कल्याणकारी होगा, सभी क्या होगा, कल्याणकारी होगा। भद्रम जायते सर्वभद्रम जायते, ठीक है, सभी क्या होगा, कल्याणकारी होगा, ऐसा इंद्र कहते हैं। फिर अचिरादेव चंडवातनेन मेघस्व मेघवस्यश्च सह प्रवर्षः समजायत, ठीक है, तत्काल प्रचंड हवा व मेघ के गर्जना के साथ वर्षा होने लगी। अची रादेव चंडवातेन, ठीक है, प्रचंड हवा, ठीक है, मेघ मेघ गर्जना के साथ क्या होने लगी, वर्षा होने लगी। पश्यत एव सर्वत्र जलोप्लव संजातः, ठीक है, देखते ही देखते, पश्यत अर्थात देखते ही देखते चारों ओर जल पल्लव हो गया, पूरे चारों ओर जल क्या हो गया, पल्लव अर्थात भर गया, ठीक है। कृषिक हर्षति तीरे केण कर्षणा विमुखः सन् वृषभो नीत्वा गृहम् आगतः, ठीक है, किसान हर्ष से जोतने के कारण, हर्ष से जोतने के काम से, खुशी से जो हल जोत रहा था किसान, उसके काम से विमुख होकर के, विमुख अर्थात गुस्सा या दुखी होकर के, होकर बैलों को लेकर के घर आ गया। सन वृषभो नीत्वा नीत्वा अर्थात लेकर के गृहम आगता अर्थात घर को आ गया। वहाँ क्या होगी? हवा से बादल गरज करके पूरी वर्षा हो करके इंद्र जी ने पूरी वर्षा करके क्या हो गया? वहाँ से किसान दुखी हो करके विमुख होकर के क्या आ गया? घर आ गया। तो फिर कहा है, अप्येति अप्यत्येषु च सर्वेषु जननी तुल्यवत्सला, पुत्रे दीने तु सा माता कृपा हृदया भवेत्। अप्यत्येषु च सर्वेषु जननी तुल्यवत्सला। ठीक है, माता सभी पुत्रों में, ठीक है, सर्वेषु अर्थात सभी, जननी अर्थात माता सभी पुत्रों में समान स्नेह वाली होती है। सभी समान क्या होती है? स्नेह वाली, तुल्य वत्सला अर्थात स्नेह वाली होती है। पुत्रे दीने तुसा माता कृपा हृदया भवेत। कमजोर पुत्र तो स्वाभाविक रूप से माता के अधिक स्नेही का पात्र होता है। दीने पुत्रे अर्थात दीने अर्थात कमजोर, दुर्बल पुत्र तु अर्थात तो स्वाभाविक ही, ठीक है, साथ तो स्वाभाविक ही रूप से माता के अधिक, ठीक है, माता के अधिक क्या होता है? स्नेह का पात्र होता है। तो इस चैप्टर में आपको ये बताया गया है जननी वत्सतुल्या में किस प्रकार माता अपने पुत्र के प्रति क्या करती है, स्नेह करती है। तो ये पाठ हमारा पूरा हो गया है। इसका शब्दार्थ आप करोगे, इससे आगे आपको अगले दिन पढ़ाया जाएगा।